नमस्कार दर्शकों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक मेल हथेली है, पुरुष जातक हैं आप और आपकी सुंदर सी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, आपकी हथेली में जो हृदय की लकीर है, जो आपके मस्तिष्क की रेखा है और जो आपकी जीवन की रेखा है और जो आपकी करियर और धन की रेखा है, ये पूरी तरह से एक एम का आकार बनाती हुई दिखाई दे रही है। स्पष्ट तरीके से आपकी हथेली कह रही है कि आपके जो पंच तत्व हैं, जिन्हें पंचभूत कहा जाता है और अंग्रेजी में फाइव एलिमेंट कहा जाता है, आपके जो शरीर के सातों चक्र हैं, देखिएगा हमारी जो ये शरीर है, हमारी जो ये बॉडी है, इसमें सात चक्र होते हैं, ठीक है ना। तो आपके जो सातों चक्र हैं, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं। उनके अनुसार अगर देखा जाए तो भगवान शंकर देवादिदेव महादेव आपके इष्ट देव हैं और आपके आराध्य इष्ट देवी हैं मां पार्वती, या उनका कोई भी रूप आप इसकी पूजा कर सकते हैं। अपने आराध्य और अपने अधिष्ठात्री देवी के प्रति जितनी आपकी निष्ठा रहेगी, जैसा आपका समर्पण रहेगा, उस हिसाब से आपके जीवन में एक दिव्यता और एक भव्यता की प्राप्ति होगी। ये निश्चित तौर पे आपकी हथेली में बनने वाला ये चिन्ह कह रहा है, क्योंकि जो आपकी प्रिंसिपल लकीरें हैं और जो उप प्रधान लकीरें हैं, ये सब मिलकर इस चीज को इंगित करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। दूसरी बात, अगर हम चलते हैं, सबसे मुख्य प्लेनेट अगर देखें तो यहाँ पे केतु का पर्वत दिखाई दे रहा है। आपकी ये पहली रेखा इस तरफ ज़्यादा पुष्ट होती हुई दिखाई दे रही है और ये रेखा है आपकी स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। तो निश्चित तौर पे चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, आने वाले समय में इसमें आप लक्की रहने वाले हैं, बहुत सौभाग्यशाली रहने वाले हैं, ये बता रही है।
दूसरी लकीर अगर हम देखें, ये भी धीरे धीरे पुष्ट हो रही है और इसका फायदा साढ़े तीन वर्षों के बाद ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी ये उतना फायदा नहीं दे रही है। यह है संपत्ति की रेखा और इसे धन रेखा भी कहते हैं। ये आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, जो आगे जाके धीरे धीरे जो है थोड़ा उतार चढ़ाव देने की स्थिति में आ रही है। तो ठीक साढ़े तीन वर्षों के बाद आप देखेंगे इसके शानदार परिणाम आपको मिलने वाले हैं। जहां संपत्ति का मामला बहुत सुंदर रहने वाला है, आपको अच्छे लाभ प्राप्त होने वाला है, वहीं धन का संचय आप बहुत सुंदर रूप में करेंगे और एक प्रौढ़ रूप में करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप ध्यान से देखें, एक तीसरी लकीर बहुत मलिन है, लेकिन लकीर का उत्पन्न होना ये बताता है कि आने वाला समय आपका बड़ा खूबसूरत रहने वाला है, बड़ा सुदृढ़ और बड़ा अच्छा रहने वाला है, क्योंकि ये सुख की रेखा जन्म ले रही है। जो अब तक नहीं हुआ वो आगे होगा। मानी अपने आप को आपके लिए कह रही ये लकीर कि आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का शानदार परिणाम मिलने वाला है, शानदार सुख मिलने वाला है। अब तीन रेखाओं का उदय होना ये भी बताता है कि आपका जो पूर्व जन्म था उस जन्म में आपने बड़े पुण्य और बड़े ही उच्च कर्म किए हैं। अर्थात आप अपने पहले जन्म में भी मनुष्य थे और आपने बहुत पुण्य और उच्च कर्म किए हैं, जिसकी वजह से ये मानव योनि आपको प्राप्त हुई है। और उस प्रारब्ध की वजह से अच्छा नॉलेज आपके जीवन में अवतरित हो रहा है और अच्छा धन भी आप प्राप्त करेंगे, थोड़ा लेट सही लेकिन बहुत शानदार स्थिति को ये दे रहा है। और ये बता रहा है आपका केतु का शानदार पर्वत, इस पे कंकण की रेखाएं बता रही है कि आप मनुष्य रूप में थे लेकिन पुरुष ही थे, और जिस वंश में आप जन्म लिए हैं उसी वंश के कोई पूर्वज थे। अपने ही वंश में आपने जन्म लिया है, अपने ही डीएनए में आपने जन्म लिया है। थोड़ा जो उच्च और पुण्य कर्म किए हैं आपने, वो थोड़ा सा उस जन्म में लेट किए हैं, जिसकी वजह से इस जन्म में उनका फल कहीं ना कहीं जीवन काल के छप्पनवें वर्ष से मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है ना, ये स्पष्ट तरीके से कह रहे हैं, क्योंकि ये हिस्सा कह रहा है कि जीवन का जो प्रारंभिक दौर रहा है आपका, वो भी थोड़ा संघर्षों से युक्त रहा है। आप संघर्ष करके जीवन को तपा के खड़े उठे हैं और कहीं ना कहीं इस स्थिति में आए हैं।
आगे आपके जीवन में ठीक सत्तावनवें वर्ष में एक राजयोग जन्म ले रहा है, जो आपको बुलंदियों पे पहुंचाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पहले उसकी बात करें, फिर अन्य चीजों के ऊपर हम आते हैं। सबसे पहले तो आप अपनी उंगलियों को देखें, ध्यान से देखें। अगर प्रिंट ना करें तो भी आपको लगेगा ये उंगली यहाँ झुक रखी है, ये यहाँ झुक रखी है, यहाँ झुक रखी है, मानी सभी उंगलियों का जो झुकाव है आपकी तर्जनी की तरफ है। स्पष्ट तरीके से अगर आप देखें तो बड़ा स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि जो भी आपकी चारों उंगलियां हैं, तीनों उंगलियां हैं, वो तर्जनी की तरफ इसका झुकाव है। तर्जनी का मतलब है कि आपकी बृहस्पति की उंगली, क्योंकि तर्जनी के नीचे का जो ये भाग होता है ये जुपिटर का माउंट होता है। ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, देवगुरु हैं, ऋषि ग्रह हैं, ठीक है ना, और देवताओं के गुरु हैं। इनकी तरफ बाकी उंगलियों का झुकाव बताता है कि आपके विचारों में स्वतंत्रता है, अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा है। सीधी सी बात है, ये गुरु पर्वत से प्रभावित हो रही है तो लीडरशिप की क्वालिटी को देती है। तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है सबसे पहला। दूसरा बात आप देखेंगे कि ठीक ये वाले दोनों हिस्से आपके बड़े सुंदर और पुष्ट हैं, ये मंगल है। तो आपका जो पराक्रम है वो भी बहुत जबरदस्त है। यहाँ पे कैसी भी परिस्थिति जीवन में आ जाए लेकिन अपने को हार नहीं मानेंगे। कितनी भी समस्याओं में आ जाएं अपने आप को हार नहीं मानेंगे। लगातार लगे रहना, लगातार जूझते रहना, ये आपकी जब क्षमता को बताता है। और नेचर भी अलबेला रहेगा आपका। दूसरों की सेवा करने की भावना भी आपके अंदर है। दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में से आप एक हैं, दूसरों की मदद करने वाले व्यक्ति भी हैं। हाँ, एक बात बहुत अच्छा है, जिस काम पे आप लग जाते हैं उसमें मुस्तैदी भी दिखाई दे रही है। और कैसी भी परिस्थिति आ जाए उस परिस्थितियों से भागते नहीं, बल्कि उसका मुकाबला करने वाला व्यक्तित्व आपका दिखाई दे रहा है। अब राज-योग देखें आगे कैसे बन रहा है, अभी उस राज-योग का फायदा क्यों नहीं मिल रहा है, ये भी आपकी हथेली बता रही है। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके सबसे छोटी उंगली जो ये दिखाई दे रही है, ये रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव है, ठीक है ना। तो धन कमाने की ललक जबरदस्त रहने वाली ही ये बता रही है और इसके ये पहले पूर्व तक पहुंच रही है।
तो कहीं ना कहीं जो है, जो कम्युनिकेशन स्किल्स रहने वाली है, ठीक सत्तावनवें वर्ष से ये जबरदस्त रूप में आपके अंदर रहने वाली है और उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठ सफलता को आप हासिल करेंगे और अपने ही बलबूते पे अच्छी सफलता आप हासिल करेंगे, ये स्पष्ट तरीके से बता रही है। ठीक, और कहीं ना कहीं व्यापारिक समझ, व्यापारिक बुद्धि आपकी उदयमान स्थिति में आ रही है। दूसरी बात देखें, ये रिंग फिंगर भी कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की तरफ झुकाव ले रही है। इसका मतलब है यश पाने की चाह, जो इच्छा है, और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा और नेम फेम पाने की इच्छा भी आपके अंदर बहुत अच्छे रूप में है। यहाँ पे बृहस्पति की जो उंगली है उससे बड़ी है और मिडिल फिंगर से छोटी है। रिस्क लेने की क्षमता, चीजों में जोखिम उठाने की क्षमता आपके अंदर अच्छी है और उस रिस्क लेने में, उन जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर उठने की क्षमता भी आपके अंदर है, जिसे हिम्मती स्वभाव कहते हैं। और हमारे हस्तरेखा के पौराणिक शास्त्र में बताया गया है कि अगर थोड़ी सी भी ये रिंग फिंगर आपकी बड़ी हो बृहस्पति की उंगली से और मिडिल फिंगर से छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यश पाता है। आने वाले ठीक सत्तावनवें वर्ष से यश की प्राप्ति जबरदस्त रूप में होने वाली है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और सफलतम जातक होंगे, सफलता की प्राप्ति करेंगे। अब देखो राज-योग कैसे बनता है। सबसे पहले ये देखते हैं, और मैं कई दफे समझा चुका हूं कि ये जो राज-योग मैं बता रहा हूं ये किसी हस्तरेखा के न तो पौराणिक ग्रंथ में लिखा है न क्लासिकल बुकों में लिखा है। जो हमने रिसर्च किया है और आप लोगों का बड़ा सहयोग रहा है, उसमें आप लोगों ने जो फीडबैक भेजा है निश्चित ही वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आया है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं हमारा आत्मविश्वास बढ़ा है और हमारी रिसर्च करने की क्षमता को थोड़ा बल मिला है। तो हम ये कह रहे हैं निश्चित ही आपके जीवन में भी ये है राज-योग जो सत्तावनवें वर्ष से राजा के समान जीवन दिलाएगा। हमने पाया है जब ये उंगली सीधी हो या इस प्रकार से झुकी हुई हो, लेकिन इस उंगली के इसके पौरवे तक पहुंच रही हो और ये उंगली भी लंबी हो और इस उंगली के पहले मनी बड़ी हो और इससे छोटी हो और बृहस्पति का पर्वत सुंदर और स्पष्ट अवस्था में हो, अच्छा पुष्ट हो, आपका बहुत ज़्यादा साधारण है और शनि की तरफ झुका हुआ है जो नेगेटिव परिणाम देता है। ठीक है ना।
तो 99.9 परसेंट मामले में ऐसे लोग सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं। एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य न कर रहा हो तो ये व्यक्ति व्यापार में जाता है और व्यापार में अपनी उत्कृष्टता को हासिल करता है, व्यापार के कारण जाना जाता है, व्यापार के कारण इन लोगों की पहचान बनती है। तो कहीं ना कहीं या तो आप सरकारी नौकरी में होंगे या इससे संबंधित क्षेत्र में काम कर रहे होंगे, या तो आप चाहे छोटा व्यापार हो लेकिन व्यापार के क्षेत्र में ही काम कर रहे होंगे। अगर इन दोनों में से किसी एक क्षेत्र में आप काम कर रहे हो, चाहे सरकारी नौकरी या इससे संबंधित या व्यापार में, तो ठीक छप्पनवें वर्ष के बाद निश्चित रूप से बहुत बड़ी कामयाबी, एक उत्कृष्ट कामयाबी आपको हासिल होने वाली है और एक राजा के समान आपका जीवन रहने वाला है। ठीक, अब हम थोड़ा मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर को, ये तर्जनी को देखते हैं, फिर अन्य चीज़ों पे भी जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आपकी तर्जनी उंगली बृहस्पति की ओर झुक रही है, ये बहुत सुंदर है। ये जब बृहस्पति की तरफ झुकती है तो आपकी मानसिक क्षमता को बताती है कि व्यक्ति की जो मानसिक क्षमता जन्म ले रही है, जबरदस्त रूप में ले रही है, साथ में आध्यात्मिक क्षमता भी अच्छी रहेगी, स्वाभिमानी रहेंगे, दूसरों की मदद करने वाला रहेगा व्यक्ति और नॉलेजेबल व्यक्तित्व के धनी होंगे। ये इस चीज को बता रहा है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो ये बता रहा है धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में अच्छा खासा विश्वास बना रहेगा और कहीं ना कहीं क्या होगा, आत्मविश्वासी भी बने रहेंगे। अब चलते हैं थोड़ा सा चीजों की ओर। सबसे पहला आपका अंगूठा पे देखें तो ये सेकंड पोरवा अति बड़ा है, थोड़ा फर्स्ट पोरवे से काफी बड़ा दिखाई दे रहा है। तो ये स्पष्ट तरीके से कह रहा है कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं। आपने कहीं धन लगाना था और किसी ने कहा लगा दिया, मानी निर्णयों के कारण आपका नुकसान हो सकता है। बड़ा सोच समझकर आपको जीवन में निर्णय लेना है, ठीक है ना। और देखिएगा छप्पन वर्ष की आयु में आपका पूर्ण भाग्योदय होगा। शुरुआती दौर थोड़ा पीड़ादायी रहा होगा, घर परिवार का भी सुख थोड़ा कम मिला होगा। आपका ये चीज भी बता रही है और ये चीज भी बता रही है, लेकिन छप्पनवें वर्ष से पूर्ण भाग्योदय यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये भी बता रहा है और ये राज-योग भी यहाँ पे बता रहा है। दो चीजें स्पष्ट तरीके से आपकी हथेली में बताती हुई दिखाई दे रही है। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ये आपकी इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम कहते हैं बृहस्पति का पर्वत। यहाँ पे वैसे मछली का चिन्ह बना हुआ है। जब मछली का चिन्ह बृहस्पति पर्वत पे बनता है तो दिन दूनी रात चौगुनी ऐसा व्यक्ति क्या करता है, सफलता की प्राप्ति करता है, ठीक है ना। दिन दूनी रात चौगुनी कामयाबी पाता है। लेकिन यहाँ पे ये शनि की तरफ बहुत ज़्यादा झुक गए हैं, तो अभी ढाई वर्षों तक कम से कम परिवार को लेके कुछ चिंताएँ रहेंगी या पारिवारिक समस्याओं का आपको सामना करना पड़ेगा। दूसरी बात है, ये यहाँ पे बहुत साधारण स्थिति में आ गए हैं, तो इस स्थिति में ये आपके अंदर भी वर्तमान में बहुत ज़्यादा साधारणता देने की कोशिश कर रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। और देखिएगा ये बृहस्पति हैं, चाहे कुंडली में हो, जन्म पत्री में हो या हस्तरेखा में हो, सबसे महत्वपूर्ण ग्रह इनको माना गया है, क्योंकि हमारे शास्त्रों में इनको कई चीज़ों का कारक माना गया है जो हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा शुभ या जरूरी है। अब बृहस्पति इस रूप में है यहाँ पे, तो ये बता रहा है आपके पास कितना भी ज्ञान है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने की जो प्लेटफॉर्म है वो आपको नहीं मिल पा रहा है, उस ज्ञान को आप भुना नहीं पा रहे हैं। और चाहे आपका विवाह हो, अगर ऐसे लोगों का विवाह नहीं होता समय पे तो उसमें अड़चने आती हैं, विवाह लेट होता है। अगर हो गया हो तो वैवाहिक जीवन का जो पूर्ण सुख है उस सुख के भोग में कमी करता है ये। और चाहे संतान हो, संतान नहीं हुई है ऐसे लोगों की तो संतान क्या होती है, देर से होती है, संतान को लेके चिंताएँ रहती हैं। हुई है तो कहीं ना कहीं उनको लेके थोड़ी बहुत चिंताएँ रह-, रहेंगी। चाहे पैतृक संपत्ति हो, उसका पूरा फायदा नहीं मिलता है। और धन के मामले में विशेषकर ऐसे लोगों को क्या करना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है, सोचना पड़ता है। और कई बार तो किसी को धन दे दिया वो चीज़ फंस जाती है, लोग वापस नहीं करते हैं, भावुक बना के ले लेते हैं, अपना काम निकाल लेते हैं, मना नहीं करते हैं, लेकिन क्या करते हैं, वापस नहीं करते हैं, धन फंस जाता है। धन के मामले में संघर्ष को दिखाता है, तनाव को दिखाता है। और सभी प्रकार के जो सुख हैं जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना, बृहस्पति के इस प्रकार के कमजोर होने से, साधारण होने से वो सुख प्राप्त नहीं हो पाते हैं। और ऐसे लोगों को समय पे गुरु नहीं मिलता, मानी सही दिशा दिखाने वाला व्यक्ति नहीं मिलता है।
और कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष दिखाई देता है। कभी-कभी अपने आप को अकेला महसूस करते हैं ऐसे लोग। तो ये आपका बृहस्पति यहाँ पे अभी अच्छे परिणाम नहीं दे रहा है। भले ही मैं इसके लिए आपको उपाय दे दूँगा, आप विधिवत तरीके से उपाय करेंगे तो निश्चित ही लाभ होगा। दूसरी बात देखेंगे, आपका जो ये मिडिल फिंगर है, इसके नीचे का भाग को हम शनि कहते हैं। यहाँ पे देखें शनि बहुत ज़्यादा उभर गए हैं, ठीक। गंभीर किस्म का व्यक्तित्व तो दे रहे हैं, लेकिन एक तो सुबह उठने में बहुत ज़्यादा आलस्य करेंगे। सुबह समय पे कई बार सोचें, बहुत प्रयत्न करेंगे, लेकिन आलस्य आएगा, समय पे नहीं उठ सकते हैं। दूसरी बात, बेवजह की चिंताएँ अभी बनी रहेंगी या कुछ ऐसी वजहें शनि पैदा कर रहा है जिसके कारण कहीं ना कहीं जो है तनाव की स्थिति बनी रह सकती है। इस बात की ओर ये संकेत दे रहा है। तीसरी बात, यहाँ पे गहरा होता जा रहा है तो व्यक्ति इस्तेमाल होता है ऐसा लगता है, व्यक्ति धोखा खा रहा है ऐसा फील होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसको थोड़ा ठीक करने के लिए शनि का उपाय करें। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये आपकी जो है रिंग फिंगर है और इसके नीचे का ये जो भाग है ये सूर्य का पर्वत है, बड़ा डाउन जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और जब ये डाउन जाता है तो जो आपके द्वारा प्रयास किए जाते हैं आप उन प्रयासों में सफल नहीं हो पाते हैं। ऐसा आपको भी लग रहा होगा। आप जो भी प्रयास कर रहे हैं उनमें उस प्रकार की सफलता नहीं मिल रही है। व्यक्ति को यश की प्राप्ति नहीं होती है। आप किसी के लिए कितना भी कर लो, अपने शरीर भी दे दो, अपने सर भी काट के दे दो, लेकिन तो भी आपको यश नहीं मिलेगा। ये सूर्य बता रहा है। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में व्यक्ति जो काम शुरू करता है, पहले अगर थोड़ा बहुत चल भी जाता है, लेकिन फिर उसमें सफलता नहीं मिलती, अड़चने आती हैं, कार्य विलंब होता है, चीज़ें फंसती हुई नजर आती हैं, व्यक्ति उलझन में बन जाता है, दुविधा में आ जाता है, सफलता नहीं मिल पाती है। तीसरी बात है, जो आपके अंदर क्वालिटी होती है, जो आपके अंदर योग्यता होती, काबिलियत होती है, उस तरह से चीज़ें नहीं उभर पाती हैं, निखर के नहीं आ पाती हैं। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार की तरफ जाता है तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश, वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसे में व्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो तो नौकरी में आप देखेंगे कि वो वास्तविक ग्रोथ उसको नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। क्यों होता है ऐसा? देखिएगा, सूर्य का कमजोर होना बताता है कि कहीं ना कहीं आपका जो रूटीन है वो रूटीन अनबैलेंस हो गया है, वो बैलेंस अवस्था में नहीं है। आपको अपनी दिनचर्या बदलने की जरूरत है, क्योंकि सूर्य बताता है कि आपके जो शारीरिक चक्र है वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ रहा है। जहां आपकी शारीरिक स्वास्थ्य, आपकी खुशहाली, आपका उत्साह, आपकी ऊर्जा, इन चीज़ों की चिंता होने बैठ रही है, ठीक है ना, वहीं कहीं ना कहीं आपके कामों में दिक्कत आ रही है। तो क्या करना चाहिए? मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, वो विधिवत तरीके से करेंगे, सूर्य की उपासना करेंगे तो निश्चित ही धीरे धीरे आपकी जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आने बैठ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। तो करने की कोशिश करें, निश्चित ही लाभ होगा। बुध की स्थिति देखें तो बुध थोड़ा सा जो है यहाँ पे कटकटाव की स्थिति में आ रहा है, तो थोड़ा वाणी पे नियंत्रण रखें और इसके लिए मैं दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं जिससे चीजें अच्छी स्थिति में आए। यहाँ पे अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा यहाँ पे ज़्यादा उभर गया है, तो थोड़ा सा कभी-कभी मानसिक रूप से जो है थोड़ा सा हल्का डिस्टर्ब होते जाएंगे या इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं। मन कभी-कभी अच्छा नहीं रहेगा, थोड़ा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखें और थोड़ा नींद आने में हल्की फुल्की दिक्कतें आ सकती हैं, बहुत बड़ी परेशानी नहीं है। शुक्र का अगर हम बात करें, आपका शुक्र अच्छी स्थिति में है, लेकिन बृहस्पति के कमजोर होने से मानसिक परेशानियों को जन्म दे रहा है। बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति है। लाख कोशिश करने पर भी, सारे साधन होने के बावजूद भी जो वास्तविक सुख है उस सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है। तो इसके लिए आपको जो है दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी चाहिए।
हृदय की लकीर देखें, सीधा सीधा आचार्य बृहस्पति को टच कर रही है, मिल नहीं रही है, टच कर रही है। इसका मतलब है सुबह उठते ही तीन चीजों पर ध्यान जाएगा। पैसे कैसे कमाया जाए, अपनी फिजिकल बॉडी की तरफ ध्यान जाएगा, अपने कार्यों के विस्तार की तरफ ध्यान जाता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा देखें, ये बहुत अच्छी है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है और एक विवेकवान व्यक्तित्व है। हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएं बनाते रहते हैं और आने वाले समय में इसका लाभ होगा। जीवन की रेखा इस प्रकार से आती हुई और इस प्रकार से जा रही है। यहाँ पे इस प्रकार का एक शानदार चिन्ह बन रहा है, ये बड़ा अच्छा है। एक तो परिवार के प्रति समर्पण की भावना बढ़ेगी, समरसता बढ़ेगी। दूसरा, धीरे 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 अध्यात्म की तरफ ज़्यादा रुझान बढ़ने वाला है। धर्म और अध्यात्म में अच्छी रुचि बढ़ेगी। यात्राओं का बहुत शानदार लाभ आपको मिलने वाला है और पैतृक संपत्ति होगी तो उसका बड़ा लाभ मिलेगा। करियर और धन की रेखा भी बहुत सुंदर है, अच्छी है। धीरे धीरे आपके कार्यों में स्टेबिलिटी आने की संभावना बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और जो मैंने समय बताया उस समय से राज-योग प्रचंड रूप में उभर रहा है। निश्चित ही जीवन को पूरी तरह से बदल जाएगा और आप एक शानदार स्थिति में शानदार जीवन को व्यतीत करेंगे। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।